हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Welcome back my channel Target Teacher Job में प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल टारगेट Teacher Job में। तो दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे बीएड प्रथम वर्ष द्वितीय प्रश्न पत्र समसामयिक भारत में शिक्षा। यह है आपका लेक्चर नंबर फाइव। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन। वैदिक शिक्षा में कक्षा नाटकीय प्रणाली के महत्व की विवेचना कीजिए। ये आपके 2005 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। या वैदिक काल की कक्षा नाटकीय पद्धति के विषय में हमें बताना, ये आपके 2011 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। उत्तर देखते हैं। कक्षा नाटकीय पद्धति वैदिक कालीन शिक्षा प्रणाली में छात्र गुरुकुलों में शिक्षा ग्रहण करने जाते थे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि वैदिक कालीन शिक्षा में छात्र अपने गुरु के आश्रम में रह करके ही शिक्षा ग्रहण करते थे। गुरु के, गुरु की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती थी कि उनके खान पान से लेकर के उनकी शिक्षा की व्यवस्था करे। तो इसलिए उस समय में जो शिक्षा व्यवस्था थी, हम देखेंगे कि गुरु जो राजा के द्वारा या धनी वर्ग के द्वारा दान की हुई वस्तुओं के या फिर भिक्षाटन के माध्यम से और या गुरु के पास जो भी कृषि थी उससे निकलने वाली उपज से अपने छात्रों का पालन पोषण और एक तरह से कह सकते हैं शिक्षण कार्य करता था। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कक्षा नाटकीय पद्धति क्या है। वैदिक काल की शिक्षा प्रणाली में छात्र गुरुकुलों में शिक्षा ग्रहण करते थे। क्योंकि उस समय हम देखें तो जो शिक्षा प्रणाली थी वो गुरुओं के अधीन थी। वहाँ उस समय जो शासक था या स, जो सरकार की व्यवस्था होती है शिक्षा के लिए, वो ऐसा कुछ भी नहीं था। उस समय राज्य या सरकार की कोई जिम्मेदारी नहीं थी कि शिक्षा की व्यवस्था की जाए, बल्कि जो गुरु होते थे वो शिक्षण का कार्य करते थे और अपने आश्रम में रह कर के ही वो शिक्षा देते थे। और जो गुरु के आश्रम में आता था, चाहे वो धनी वर्ग का छात्र हो या गरीब वर्ग का, वो सबको समान शिक्षा देते थे, समान उनका जीवन होता था। वो वहाँ पे देखेंगे ब्रह्मचर्य जीवन का पालन होता था और ब्रह्मचर्य आस, आश्रम में रह कर के ही छात्र अपने शिक्षा को प्राप्त करता था। चूँकि शिक्षा का केंद्र गुरुकुल ही था, तो इसलिए गुरुकुलों में छात्रों की संख्या बढ़ना स्वाभाविक था। यहाँ पर हम देखेंगे शिक्षा का केंद्र केवल गुरुकुल ही हुआ करता था। जिसको भी शिक्षा ग्रहण करनी होती थी, जिस किसी भी छात्र को उनके पेरेंट्स जिन्हें अपने बच्चों को शिक्षा दिलानी होती थी, उनके पेरेंट्स क्या करते थे, बच्चों को चाहे वो धनी वर्ग हो या गरीब, वो सब ले जाके अपने बच्चों को गुरु के आश्रम में छोड़ देते थे और गुरु के यहाँ ही रह करके छात्र अपनी शिक्षा ग्रहण करता था। यहाँ पर जब केवल गुरुकुल ही शिक्षा का एक मात्र माध्यम था तो इसलिए वहाँ पर जो गुरुकुल थे तो गुरुकुलों में छात्रों की संख्या का बढ़ना स्वाभाविक था। वैसे वैसे गुरु के सामने जैसे जैसे छात्रों की संख्या बढ़ रही थी, वैसे ही गुरु के सामने तमाम तरह की कठिनाइयाँ उपस्थित होने लगी, क्योंकि गुरुकुलों में गुरु एक ही होता था। इन कठिनाइयों को दूर करने के लिए गुरु के ब्राह्मण वर्ग के वरिष्ठ प्रखर बुद्धिमानी, योग्य तथा सक्षम छात्रों को अनेक जिम्मेदारियाँ प्रदान की। यहाँ पर हम देखेंगे कि अब छात्रों की संख्या ज़्यादा रहती थी गुरुकुलों में, क्योंकि गुरुकुल ही एक मात्र साधन था शिक्षा ग्रहण करने का, तो इसलिए स्वाभाविक सी बात है कि गुरुकुल में छात्रों की संख्या अधिक होगी तो शिक्षक तो एक ही है जो पूरे गुरु, गुरुकुल आश्रम को संभाल भी रहा है, साथ ही शिक्षण कार्य भी कर रहा, तो इसलिए जो वहाँ के ब्राह्मण वर्ग के बच्चे थे, जो भी ब्राह्मण वर्ग के घर के बच्चे थे, तो उन्हों, उन जो उसमें से प्रखर भी थे, मतलब जो तेज बुद्धि के थे, जो तेज बुद्धि के बच्चे होते थे, उन्हें बुद्धिमान और योग्य थे और सक्षम थे, उन्हें शिक्षक के द्वारा जिम्मेदारी प्रदान की जाती थी। जो गुरु होते थे उन्हें यह रिस्पॉन्सिबिलिटी देते थे। उन्होंने आगे देखेंगे हम, उन्होंने इन छात्रों में से जो छात्र अधिक सक्षम था उन्हें नायक बनाना प्रारंभ कर दिया। यहाँ पर क्या हुआ कि आज हम देखते हैं कि आपको शिक्षक बनने के लिए शिक्षण प्रशिक्षण लेना पड़ता है, लेना पड़ता है ना, लेकिन उस समय तो ऐसी कोई व्यवस्था नहीं थी। तो जो गुरुकुल के गुरु होते थे वो अपने प्रखर छात्रों को प्रशिक्षण के माध्यम से या कह, आप कह लीजिए नाटकीय माध्यम से, यहाँ पर हम क्या पढ़ रहे हैं, कक्षा नाटकीय पद्धति। तो इस कक्षा नाटकीय पद्धति के माध्यम से ही जो प्रखर छात्र होते थे वो, वो ही गुरु के द्वारा पढ़ाई गई चीज़ों को जो, जो और छात्र होते थे उनको पढ़ाते थे। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि उन्होंने इन छात्रों में से जो छात्र अधिक सक्षम थे उन्हें नायक बनाना प्रारंभ कर दिया, इसलिए क्योंकि छात्रों की संख्या अधिक थी। गुरुकुलों में छात्रों की संख्या अधिक हो जाने के कारण गुरुओं को व्यक्तिगत रूप से शिक्षा प्रदान करने में जब कठिनाई होने लगी, तब इन्होंने इस कठिनाई पर विजय प्राप्त करने के लिए सर्वोच्च कक्षा के अग्रिम छात्रों का सहयोग प्राप्त करना शुरू कर दिया और यही छात्र जो अपने गुरु का सहयोग करते थे नायक कहे जाते थे। दोस्तों, यहाँ पर हम देखेंगे कि जो भी सक्षम छात्र होते थे, क्लास के कक्षा के जो सक्षम विद्यार्थी होते थे, गुरु के द्वारा वो चुने जाते थे और उन्हीं छात्रों के द्वारा गुरु शिक्षण कार्य करवाता था। ये नायक गुरु की देखरेख में निम्न कक्षा के छात्रों का अध्ययन एवं पथ प्रदर्शक करते थे। निम्न कक्षा क्या मतलब? यहाँ पे जो छात्र जिस कक्षा में पढ़ रहा उस कक्षा से छोटी कक्षा में या नीचे वाली कक्षा में जा कर के वो शिक्षण कार्य करते थे और और जो भी कमियाँ होती थी गुरु उनका ऑब्जर्वेशन भी करते थे, जो भी उनमें कमियाँ होती थी उसको गुरु बताते थे और साथ ही अध्यापन एवं पथ प्रदर्शक भी करते थे। जो भी कमियाँ होती थी शिक्षण कार्य में उनके, वो गुरु के द्वारा उन्हें बताई जाती थी। ये नायक कनिष्ठ छात्रों की भाषा, साहित्य, धर्म और नीति शास्त्र आदि का ज्ञान कराते थे। जो भी उनके छोटी क्लास के छात्र होते थे उनको भाषा का ज्ञान, साहित्य का ज्ञान, धर्म और नीति शास्त्र का ज्ञान कराते थे। इस कक्षा नाटकीय पद्धति से बहुत लाभ हुए। इससे गुरुकुलों में छात्रों की संख्या बढ़ने से गुरु के सामने जो कठिनाई उत्पन्न हुई उसका निदान हो गया और गुरुओं का कार्यभार कम हो गया। यहाँ पर हम देखेंगे चूँकि छात्रों की संख्या अधिक होती थी और शिक्षक एक ही होता था तो गुरु के द्वारा जो प्रखर छात्र थे वो चुन लिए गए थे क्लास के छोटी कक्षा को पढ़ाने के लिए। तो इससे ये हुआ कि जो गुरु का कार्यभार था वो थोड़ा कम हुआ और गुरु गुरु को शिक्षण कार्य करने में भी और एक तरह से सारे बच्चों को व्यक्तिगत रूप से पढ़ाने में सहायता मिली और उनका जो कार्यभार था वो कम हो गया। कक्षा नाटकीय पद्धति से ब्राह्मण वर्ग के जो छात्र थे, जिनका कार्य ही वैदिक काल में अध्ययन अध्यापन कराना था, को अपने अध्ययन काल में ही अध्यापन कार्य का प्रशिक्षण मिलने लगा। यहाँ पर एक चीज़ और आई कि जो उस समय जो देश था वो वर्ण व्यवस्था पर आधारित था, तो चूँकि जो ब्राह्मण वर्ग के छात्र होते थे उनका आगे का जो ब्रह्मचर्य के बाद जो गृहस्थ आश्रम आता उसमें उन्हें शिक्षण कार्य ही करना था, तो उनका जो शिक्षण कार्य करने का अनुभव वो अभी से वो प्रशिक्षण के माध्यम से प्राप्त कर रहे थे। तो इस तरह से वो एक के तर, एक तरफ तो वो अपने गुरु की हेल्प कर रहे थे, गुरु की सहायता कर रहे थे, तो दूसरी तरफ वो खुद भी प्रशिक्षित हो रहे थे और अपने आगे आने वाले जीवन के लिए तैयार हो रहे थे। इस प्रणाली की सराहना करते हुए डॉक्टर वेदमित्र लिखते हैं कि कक्षा नाटकीय पद्धति बुद्धिमान छात्रों को शिक्षण कला सीखने का अवसर प्रदान करती थी और इस प्रकार प्रत्यक्ष रूप से उसी कार्य को करती थी जिससे आधुनिक शिक्षा प्रणाली में शिक्षण प्रशिक्षण कॉलेज संपन्न कराते हैं। दोस्तों, इस तरह से हम देखेंगे कि डॉक्टर वेदमित्र लिखते हैं कि कक्षा नाटकीय पद्धति जो थी वो बुद्धिमान छात्रों को शिक्षण कला सीखने के लिए अवसर भी प्रदान करती थी और साथ ही हम देखेंगे कि जो वर्तमान में शिक्षा प्रणाली है, उस शिक्षा प्रणाली में आज एक शिक्षक बनने के लिए शिक्षण प्रशिक्षण लेना पड़ता है। आज हमारे जो वर्तमान शिक्षा प्रणाली है, उसमें शिक्षण प्रशिक्षण लेने के लिए अलग से कॉलेज होते हैं। तो यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं था। यहाँ पर उसी गुरुकुल में रह कर के ही प्रखर छात्र जो थे, जो ब्राह्मण वर्ग से आते थे, उनको शिक्षण प्रशिक्षण मिल जाता था अपने अध्यापन के माध्यम से, क्योंकि गुरु के द्वारा दी गई आज्ञा के अनुसार वो अपने गुरु की आज्ञा का पालन भी कर रहे थे और साथ ही वो खुद का अध्यापन करने के साथ ही अपने जो छोटे अनुज थे, अपने निम्न वर्ग के छात्र थे, उनको शिक्षण देने का कार्य भी कर रहे थे। तो इस तरह से हम देखेंगे कि एक पंथ दो काज हो रहा था उस समय। एक तरफ़ तो छात्र शिक्षक बनने के लिए शिक्षण प्रशिक्षण भी ले रहा था और साथ ही अपने शिक्षक, शिक्षा को भी कंटिन्यू रख रहा था। तो जारी, अपनी शिक्षा को जारी रखने के साथ साथ अपना प्रशिक्षण कार्य भी पूरा कर रहा था। तो यहाँ हम देखेंगे कि कक्षा नाटकीय पद्धति के माध्यम से जो बुद्धिमान छात्र थे वो शिक्षण कला को सीख रहे थे और उन्हें ये अवसर मिल रहा था कि वो शिक्षण कला को सीखें। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर बताइए कि आपको मेरा ये प्रयास कैसा लग रहा है और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. जय हिंद।